नमस्कार दर्शे को मैं सिदफ आपके साथ और भी मैं सब मुझूद है अचारी सरीता मिर्शा जी जो की एक बेस्ट एस्ट एस्ट लोजा नियू विलाजिस फेस्ट रीडर एंड राशी रतनी की बहुत अच्छी एक्सपर्ट हैं तो सबसे पहले में आपका बहुत बहुत स नमस्कार मैं से हम जानेंगे कि जिन्दगी में लोग कितना परिशान रहते हैं अपनी शादी को लेकर करियर को लेकर पैसी कमानी को लेकर तो यह सब चीज़ें बहुत माइनी रखती हैं तो इनका क्या उपाई हो सकता हैं किस तरह हम इन परिशानियों से अपनी जिन्दग या उसको कोई तकलीफ है, शादी में देर से होती है, या नहीं सही दबर नहीं मिल पा रहा है, होते होते रुख जाती है, तो हम चाहेंगे कि मैं आपको बताना चाहूंगे कि उसका सबसे असान तरीका है, इसका मतलब है कही न कहीं आपका गुरू और शुक्र जो है वो कमज करते हैं, तो यह बहुत असान तरीका है, रामबान कहलेजे, जिसकी शादी नहीं हो रही है या देर से हो रही है या उसको सई स्पाउस नहीं टक्रा रहा है तो उसके लिए, उसके बाद दूसरा प्रॉब्लम है, शादी हो जाती है बड़ दिक्कते आती है, उसमें कैसे हम तो वही दिक्कत है आपका गही न कहीं गुरु और शुकर फिर कमजोर है शादी तो कहीं न कहीं किसी तरीके से हो गई है बट अब बन नहीं पा रही है दिक्कते महसूस हो रही है तो उन रिष्टों को दिक्कतों को दूर करने के लिए गौरेशन का रुद्राग शाप पहन स ताकि आपको वो इफेक्ट करे आपकी लाइफ में, यह हो सकता है तो जैसे कि आप देख रहे हैं, लव लाइफ के लिए कुछ इस तरह के उपाए हैं और अगर उपाए मिल जाते हैं, तो अगर आप उसको फॉलो करते हैं करियर के बारे में, किसी को दिक्कत होती है कैरियर में, किसी का कैरियर सही दिशा में नहीं चल पा रहा है किसी को यही पता नहीं है, मैं व्यापार करूं या जॉब करूं वो जॉब में फसावा है, उसकी व्यापार लिखा है कुंडली में पहले मैं चाहूंगी आप अपनी कुंडली बहुत अच्छे एस्ट लॉजर को चाहे मुझे मुझे से दिखाएं या कहीं और दिखाएं मगर पहले ये पता करें कि आपको वेपार सूट करता है या जॉब उसके बाद आप खाट डालें क्योंकि अगर आपको वेपार सूट करता है और आप नौकरी में लगे में हैं तो कभी भी आप तरक्की नहीं पापाएंगे अगर आपको फिर भी वेपार करते हैं और कोई दिक्कते आ रही हैं या जॉब करते हैं वहाँ दिक्कते आ रही हैं तो मैं आपको ये बोल सकते हूँ कि आप 14 मुखी रुद्राक्ष पहन सकते हैं जिससे आपका वेपार और जॉब में आपको तरख्य असानी से मिल सकती है तो ये करियर की बात थी और करियर में जैसे कि मैंने बताया आप उद्राक्ष मैंने और अपनी परिशानियों का हल जाने और मैं आप क्या कहना चाहती है, अपने तरीके से दर्शकों को क्या कहना चाहती है मैं दर्शकों को यही कहना चाहती हूँ कि समस्या है तो समाधान भी है आप निराशा नार पकड़े, जीवन है, जीवन संघर्श का नाम है बहुत लोग हताश हो जाते हैं बहुत असानी से प्लीज हताश नहीं हुए यह लाइफ है लाइफ में स्ट्रगल है मैं यह नहीं कह रही है इसको काफी हद तक कम किया जा सकता है उपाईयों के साथ तो हम आपको सिरफ एक मांग दर्शन दे सकते हैं उस मांग दर्शन के किसी की परिशानी को कैसे आप बता सकते हैं बिल्कुल मैं आपको बताना चाहूंगी कि मैं बालों के द्वारा नाक के द्वारा कानों के द्वारा होटों के द्वारा माथे के द्वारा इंसान के चरित्र के बारे में या इंसान के भविश्य के बारे में काफी हद तक बता जा सकता है। अगर आपने ध्यान दिया हो तो जिसके curly hairs होते हैं कहते हैं कि उसकी judgment बहुत होती है। इसका बहुत अच्छा example है कि अगर आपने देखा हो तो हम अगर TV में भी आपने देखा हो तो जज को तो हमेशा curly hairs के big पिनाई जाती है, क्यों? क्योंकि curly hairs पहनने से judgment बहुत अच्छी होती है, जिसके curly hairs होते हैं, उसकी judgment हमेशा strong होगी, इसलिए judge को हमेशा उस तरीके के big पिनाई जाती है, ठीक है? जिसके बाल छोटे होते हैं, उसको वो independent lady होगी, अगर उसके बाल कंदे से होगी, जिसकी मांग निकली होगी, मांग सीधी निकालती है, उसके जीवन साती के उमर लंबी होती है, उसको पूर रूप से पती सुप मिलता है, ठीक है, यही बता सकते हूं बालो के बारे में, अब हो गई आखों के बारे में, आखों का रंग किसी का काला होता है, किसी का बूरा होता है, किसी का नीला होता है सबका अलग अलग रंग होता है तो हम उस आंखों के रंगों से जान सकते हैं उसके बारे में कि वो इंसान कितना faithful है आंखों से जाना जाता है इंसान का faithfulness जिसके आंखों का रंग काला हो उसके आप पूर्ण लूप से विश्वास कर सकते हैं जिसके आखों का रंग बूरा हो या ब्राउन डिश हो या कैट आई जिसे कहते हैं उस तरीके के आखे हो तो इनसान को उससे थोड़ा सा रिजर्व रहना चाहिए यह होता है उसके बाद हम नाख द्वारा जान सकते हैं उसका शुकर कैसा है इनसान का शुकर नाख के द्वारा जिस इनसान की नाख पॉइंटेड हो उसका शुकर बहुत अच्छा होगा जिस इनसान की नाख पॉइंटेड ना हो उसका शुकर कमजोर होगा शुक्र गम्जोर मतलब उसका चंचल सुभाव होगा वो कहीं भी बहुत असानी से भटक सकता है उसके बाद हम जान सकते हैं होटो द्वारा कि आपके जो बचा होगा बेटा होगा या बेटी होगा होटो के द्वारा पता किया जा सकता है चिन के दुआरा आप मंगलिक हैं कि नौन मंगलिक हैं ये पता किया जा सकता है माथे के दुआरा पता किया जा सकता है कि आपका भाग्य कितना स्ट्रॉंग है आपका लग कितना स्ट्रॉंग है तो इसी तरीके से इन चीजों को देखते वे मैं आपको बहुत असानी से बता सकते हूँ चेहरा देखके जरूरी नहीं है कि जनम पत्री से ही पता लगे जिस इनसान को अपना डेट ओबर टाइम प्लेस नहीं पता वो चेहरा देखकर भी मुझसे मिल सकता है और संपर कर सकता है उसके द्वारा भी मैं उसका चेहरा और हातों की रेखा देखके उसके भवेश्य के बारे में बता सकते हूँ तो जैसे कि आप देख रहें ते दर्शुको अब ही हमाए साथ मौजू उत्ती सरीता जी रहिएन अब हमाए साथ मौजू है रागरी श्मिश्रा जी तो वो हमें बताने वाले हैं निविलोजिस्ट के बारे में एक से नौ तक आप बताईए कि इसमें क्या स्वामी होते हैं, क्या होता है इसमें निविलोजी में एक से नौ नंबर होते हैं तो जो एक नंबर होता है वो सूरिय का होता है जो सूर्य है उसका स्वामी एक नंबर का जो व्यक्ति होगा एक नंबर वाला वो उसका स्वभाव जिद्धी होगा और जो दो नमबर है वो चंद्रमा का बताया गया है दो नमबर और चंद्रमा का जो स्वामी है जो चंद्रमा का जो दो नमबर है उसका स्वामी चंद्रमा है इसकी वज़े से वो आदमी थोड़ा शांक सभाव का होगा तीन नमबर कहा गया है बुद्ध का जिसका ये नमबर है तीन नमबर वो व्यक्ती थोड़ा जादा बोलने वाला और बुद्धी मान बुद्धी मान व्यक्ती होगा चार नमबर राहु का है वो व्यक्ती थोड़ा सा कन्फ्यूज करने वाला आपको भी confuse करेगा और और खुद भी confuse रहने वाला व्यक्ति होगा पांच नमबर सूर्य का है वो बुद्धी मान व्यक्ति होगा पांच नमबर वाला स्टेश्ट होगा जैसे कि हम जज समस्ते हैं जज और नेता और इस तरह के व्यक्ति होगे स्टेश्ट समाज में मान समान जिनका होगा जादा छे नमबर शुक्र का है ऐसा व्यक्ति सुन्दर और फिलम इंडर्स्ट्री है जैसे बॉलिवुड वगेरा उसमें काम करने वाला होगा जिसका शुक्र छे नमबर शुक्र है साथ नमबर है मंगल केतु का नमबर है तो साथ नमबर का स्वामी केतु है तो वैसा व्यक्ति बहुत जादा सीधा साधा साधान व्यक्ति होगा आठ नमबर शनी का नमबर है ऐसा व्यक्ति टेक्निकल डिपार्टमेंट में हो सकता है अच्छा करेगा टेक्निकल में कम्प्यूटर लाइन में और Aluminium की Industry लगा सकता है ऐसा व्यक्ति नौ नमबर मंगल का है वुमी से लेटीट जैसे प्रॉपर्टी का काम है या और कोई काम आप वो करना चाहे तो वो कर सकता है तो जैसे कि आपने देखा हमने निवनो लॉजिस के बारे में जाना राकेश जी से अब हम जानेंगे और Remedies मंत्र क्या है इसका मैं आपको वो भी बताने जा रहा हूँ पहला होता है अनंत नामक काल सर्दोष और दूसरा होता है कुलिक नामक काल सर्दोष तीसरा होता है वासुकी नामक काल सर्दोष छोता होता है शंक पाल नामक काल सर्दोष पांचवा होता है पदम पदम नामक काल सर्दोष छटा होता है महापदम नामक काल सर्दोष साथवा होता है करकोटक कालसर दोश आठवा होता है तक्षक नामक कालसर दोश नौवा होता है विजधर नामक कालसर दोश दसवा होता है शंक चूड कालसर दोश ग्यारवा होता है शेशनात नामक कालसर दोश और बारवा होता है घातक नामक काल सरब दोश बारा फरकार के काल सरब दोश होते हैं इनका क्या महत्व होता है? इनका महत्व ये है कि अगर आपकी लगन कुंडली में लगन में ही राहू बैठा है और उसके सामने जो सात्वा भा होता है वहाँ केतु बैठा हुआ है और बाकी घ्रह 8 से और 11 के बीच में हैं यानि कि सब बहार हो गए हैं राइट साइड में आगे हैं घ्रह तो काल सरफ दोश ये अनंत नामक काल सरफ दोश बनता है जिसके प्रभाव ये हैं कि उसमें जो घर बीच में खाली रगए हैं जैसे कि ध पूरी बन जाएगी पांच होता सिक्षा का ऐसा वैक्सली सिक्षा में थोड़ा सा उसको परिशानी रहेगी और छटा इस्तान होता है आपका रोग का तो आपको पीट और डाइजेशन की प्रॉब्लम करेगा और आपका केरियर बनने में परिशानी आएगी